वर्ष 2022 और 23 में हमारे पास जो कुल दर्ज शिकायतें थी उन्नीस सौ सैंतालीस, वन नाइन फोर सेवन। आयोग आयोग के द्वारा उनकी काउंसलिंग कराई गई और उनमें से 89 परिवारों को हमने जोड़ने का काम किया।
उत्तराखंड राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष कुसुम कण्डवाल।
और लगातार इसीलिए हमने तेरह जिलों में इसका एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग को लेके कार्यशालाएँ की हैं। ऐसा है केसेस तो बहुत सारे तरह के हैं।
जी।
सबसे पहले तो सबसे ज़्यादा जो कि नशे में जो पत्नी को प्रताड़ित करते हैं कि नशा करके आ गए, बच्चों को पीटा, पत्नी को पीटा, इस तरह के केसेस भी बहुत हमारे पास आ रहे हैं। तो हम अपने ढंग से सॉर्ट आउट भी करते हैं, हम घर बचाने की कोशिश करते हैं कि घर बचे, तो निश्चित है।
जी। नमस्कार दगड़ियों, जैसा कि उत्तराखंड की नौनी के साथ आज है महिला उत्तराखंड राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष कुसुम कण्डवाल जी। और कुसुम जी के कार्यकाल को दो वर्ष पूरे हो गए हैं। इस दौरान आप सभी ने देखा कि मैम बहुत एक्टिव रही, जगह जगह स्वयं संज्ञान लेके कई सारे मामलों पे इन्होंने सुनवाई करी। लेकिन हम जानेंगे आज मैम के मुँह से, मैम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी अभी आयोजित की थी। मैम पहले तो उत्तराखंड की नौनी प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सबसे पहले तो मैं उत्तराखंड की नौनी को बहुत शुभकामनाएँ देती हूँ और नव वर्ष की बहुत शुभकामनाएँ देती हूँ। आपका चैनल खूब फूले फूले खूब आगे बढ़े।
मैम बहुत बहुत धन्यवाद, आपको भी नव वर्ष बहुत बहुत मुबारक हो। तो जानेंगे मैम दो वर्ष में क्या क्या कार्य आपके रहे मुख्यतः?
आ, सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि महिला आयोग मेरे लिए सौभाग्य का विषय रहा है कि एक संवैधानिक क्षेत्र रहा है जिसमें कि पूरी तरह से संवैधानिक रूप से हम काम करते आए हैं और बहुत सारे केसेस हमारे सामने आते हैं।
जी।
और विशेष रूप से महिला आयोग की कोशिश रहती है कि किसी तरह से कोई भी महिला आ, किसी तरह से प्रताड़ित हो या आ, वो उसे कानून की जानकारी देनी हो या उसे जा, किसी तरह जा, जागरूकता को लेके, तो महिला आयोग हमेशा इस में सक्रियता से इसमें काम किया और महिला एक पूरी तरह से दूरस्थ क्षेत्र ग्रामीण क्षेत्र तक पहुंचकर महिलाओं को ये जागरूकता के लिए उन्हें चाहे हमने नुक्कड़ नाटक के माध्यम से किया हो, चाहे किसी भी माध्यम से, चाहे मैं स्वयं जाके महिलाओं के बीच में जाके उन्हें कि वास्तव में महिला को सहना नहीं है, प्रताड़ित नहीं होना है, अपनी आवाज़ उठानी है और आप आए, आयोग में आए। आयोग में ऐसा नहीं है हम लोग घर जोड़ने का काम करते हैं, तोड़ने का काम नहीं करते हैं। तो ये पूरी तरह से महिला आयोग करता आ रहा है।
जी जी जी।
हाँ, और दूसरा मैं कहूँगी कि एंटी ह्यूमन ट्रैफिक, मानव तस्करी को लेकर महिला आयोग ने पूरे तेरह जिलों में प्रशिक्षण का कार्य किया है, जिसमें संबंधित वहाँ के जिला अधिकारी, वहाँ के एसएसपी, वहाँ के और सारे तमाम विभाग जो कि चाहे पर्यटन हो या क्योंकि ये सब तस्करी के कई सारे माध्यम होते हैं तो उसे कैसे रोका जा सकता है, उसमें एक कार्यशाला का आयोजन राष्ट्रीय महिला आयोग के सौजन्य से उत्तराखंड राज्य महिला आयोग ने किया है। दूसरा, महिला थाना महिला थाना, महिला हेल्पलाइन, महिला डेस्क को लेकर भी एक कार्यशाला हमने की थी, जिसमें पूरे उत्तराखंड की हमारी अधिकारी महिलाएँ, पुलिस अधिकारी महिलाएँ वहाँ पे आई थी और उनके साथ बड़ी अच्छी गहनता से उनमें चर्चा भी की गई।
जी जी जी। ह्यूमन ट्रैफिकिंग के मामले पे आते हैं मैम, तो क्या इस इस तरह की शिकायतें आपके पास आई थी? तो अगर आई थी तो कहाँ कहाँ से, कब कब, किस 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 तरह की शिकायतें आई थी कि आपने इस पे वर्कशॉप आयोजित करी और लोगों को जागरूक किया, काफी कुछ काम भी किया?
हमारे पास आता ही रहता है कि अब तेरह ज़िले हैं, तेरह ज़िले से कभी कोई महिला कहीं से चली जाती है, कोई गायब हो जाती है, तो इस तरह के केसेस हमारे पास आते ही रहते हैं और मैं स्वयं भी थाने संबंधित जो भी थाना होता है वहाँ भी जाके मैं पता करती हूँ। तो इस तरह के ट्रैफिकिंग के मामले आते हैं, तो उसे कैसे रोका जाए, उसमें जागरूकता कैसे लाई जाए, तो इसको लेके हम आयोग इसमें काम कर रहा है और लगातार इसीलिए हमने तेरह जिलों में इसका एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग को लेके कार्यशालाएँ की हैं।
जी, मसाज पार्लर्स पे भी बीच में बीच में आप लोगों ने छापेमारी करी, तो किस किस तरह के मामले निकल के आए? क्या महिलाएं वहां मजबूरी में थी या कुछ ऐसा आया कि अपनी मर्जी से इस तरह का काम यहाँ पे चल रहा है?
हाँ, स्पा सेंटरों में खुद सबसे पहले तो मैं जब शुरुआत में बनी थी 2022 में ही, तो हल्द्वानी का मेरा प्रवास था, तो हल्द्वानी जब हम अधिकारियों की बैठक ली तो मुझे थोड़ी जानकारी मिली कि यहाँ पे स्पा सेंटर चलते हैं और कहीं ना कहीं मुझे लगता है वहाँ कुछ गलत होता है। तो हम लोग तुरंत हम लोग औचक निरीक्षण वहाँ पे किया और बल्कि वहाँ पे संबंधित हमारी सिटी मजिस्ट्रेट सभी हम लोग साथ में थे। फिर वहाँ देखा तो लगा कि कुछ ना कुछ वहाँ पे गलत होता है। तो फिर हम लोग यहाँ देहरादून वापस आने पे तुरंत हमने एक गाइडलाइन तैयार की। हमने कहा एक गाइडलाइन तैयार होनी चाहिए स्पा सेंटरों के लिए कि जिसमें क्रॉस जेंडरिंग का है और बहुत सारी चीज़ें हैं, कहाँ उसका रजिस्ट्रेशन हो, किस तरह का हो, काम करें, खोलें। हमारा ये कहना है कि अपना बिजनेस होना करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उसमें गलत धंधा चले वो ठीक नहीं है। वो उस, उसमें आयोग पूरी तरह से उसका विरोध करता है और बिल्कुल महिला अपना स्पा सेंटर चलाए, लेकिन क्रॉस जेंडरिंग वाला पुरुष की मसाज पुरुष करे, महिला की मसाज महिला करे, ये आयोग का कहना है।
जी, आपने महिला नीति को लेके भी ड्राफ्ट जो है मुख्यमंत्री को सौंपा है, क्या कुछ बिंदु है उसमें महिलाओं को लेके?
आ, ये तो बहुत ही हम लोगों के लिए सौभाग्य का बात है कि उत्तराखंड की महिला नीति बनने जा रही है, क्योंकि उत्तराखंड में पहाड़ी सबसे ज़्यादा पहाड़ी क्षेत्र है और पहाड़ी क्षेत्र को हमने केंद्र बिंदु बनाया है, क्योंकि वास्तव में पहाड़ में अगर कोई रहती तो महिलाएं ही रहती हैं, उनके पति बाहर रहते हैं, कोई फौज में है, कोई दूसरे काम में है, बिजनेस में है। तो महिलाओं, पहाड़ की महिलाओं को लेके, प्लेन की महिलाओं को लेके, तो इस तरह महिलाओं को लेके एक नीति तैयार की गई है कि जो आर्थिक रूप से कमज़ोर महिलाएं हैं वो कैसे सक्षम हो, वो कैसे अपने पैरों पे खड़ी हों और जो शिक्षा के क्षेत्र में हो, स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, कैसे उनकी देखभाल हो और राजनीतिक क्षेत्र में कैसे महिलाएँ आगे आएँ, क्योंकि आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने तैंतीस प्रतिशत आरक्षण की घोषणा घोषणा की है, ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है। तो हमारे उत्तराखंड से ऐसी प्रतिभाएँ निकल के आई हैं जो वास्तव में जो राज्य को भी संभाल पाए, देश को भी संभाल पाए, ऐसी महिलाएँ हैं। तो ये निरंतर महिला आयोग इन सब चीज़ें राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से समाज में कैसे हो अब उनका वर्चस्व बना रहे, तो इन सबको लेके ये नीति तैयार की गई है।
क्या कुछ उम्मीद है कब तक महिला नीति लागू हो जाएगी?
मुझे लगता है बहुत जल्दी हो जाएगी। माननीय मुख्यमंत्री जी ने नौ नवंबर को इसकी घोषणा की है, तो जल्दी ही ये नीति लागू हो होगी।
जी मैम। अच्छा, अंकिता भंडारी केस होता है और अभी जैसे कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी चर्चा हो रही थी कि उसके बाद एक और केस, लगातार आप लोग काम कर रहे हो, आ, क्या कुछ अपने पास क्या कुछ स्ट्रेटेजी है या क्या कुछ चीजें हैं जिनको लेके आप काम कर रहे हो कि इस तरह की हरकतें, इस तरह की जो लड़कियों के साथ ये जो हरकतें होती है या उन्हें मारा जाता है वो दोहराया ना जाए?
बिल्कुल, अंकिता के बाद एक विनीता भंडारी विनीता भंडारी वाला केस सामने आया था।
विनीता भंडारी
हालाँकि पहले दिन से ही मैं संपर्क में थी, वहाँ के एसएसपी और एसएचओ के संपर्क में थी। उन्होंने आयोग को अपनी रिपोर्ट भी सौंपी है और उसमें वही था कि लड़की ने सुसाइड किया है जो निकल के अभी तक आया है। दूसरा क्या है कि लड़के को उसने जो मैसेज किए हैं, लड़के ने मैसेज डिलीट किए हैं, तो वो अपडेट हो रहे हैं कि वो मैसेज अपडेट होंगे, लड़का जेल में है, तो निश्चित ही अगर लड़का जो भी दोषी जो भी हो, हम कहते हैं दोषी छूटना नहीं चाहिए, उसे कठोर कार्रवाई उसके विरुद्ध होनी चाहिए, उसे सजा होनी चाहिए। तो आयोग स्वतः संज्ञान लेता है। अभी मैं आते हुए जैसे मैं मुझे पता चला है कि जौली ग्रांट में एक कोई आ, लड़की है और उस पे उसका एसिड अटैक का मामला सामने आया है, हालाँकि वो बच गई है।
लड़की पति
तो मैंने एसएचओ डोईवाला से बात की, मैंने कहा कि क्या है, तो उन्होंने कहा लड़की ठीक है, उसने अपने आप को बचा लिया है और जो भी दोषी था उसे उन्होंने अरेस्ट किया, वो केरल का था, उसे अरेस्ट कर दिया है। तो आयोग तो तुरंत संज्ञान लेता है।
मैम, आप हल्द्वानी भी गए थे, हल्द्वानी के संप्रेषण गृह में भी बच्चियों के साथ स्टाफ के द्वारा जो है वो रेप की और इस तरह की बातें सामने आई थी। हालाँकि बाद में ये भी कहा गया कि उन्होंने झूठा आरोप लगाया था। क्या कुछ है ये मामला?
हाँ, मैं खुद गई थी। ग्यारह तारीख को मैंने वहाँ का जेल का निरीक्षण भी किया था और संप्रेक्षण गृह का औचक निरीक्षण किया था। तो वहाँ पे आमतौर पे तो सभी थे, पंद्रह कुछ बालिकाएँ थी, कुछ महिलाएँ भी थी, तो पंद्रह संख्या थी कुल। और उसमें एक जो बालिका थी वो थोड़ा कुछ असहज सा महसूस कर रही थी, तो उसने बाद में मुझसे बात करनी चाहिए, तो मुझसे बात करनी तो वो बहुत स्पष्ट नहीं बोल रही थी। तो फिर मैंने आके मैं मुझे मैंने उन वहाँ स्टाफ से कहा, मैंने कहा ये इसका व्यवहार कुछ अलग है, कुछ कहना चाहती है, कुछ कहा। तो उन्होंने कहा नहीं मैडम कभी ये कुछ बोल देते, लेकिन मैं तुरंत आई, मैं मुझे लगा कि कहीं उसके साथ कुछ गलत ना हो, तो मैं ग्यारह तारीख को आई और रात को ही मैंने सोच लिया कि सुबह मुझे सबसे पहले मैं जैसे ही आयोग के लिए निकली तो मैंने जो हमारे यहाँ के सचिव हैं सेमवाल जी, हरिचंद सेमवाल जी, उनको मैंने कांटेक्ट किया।
हम्म।
मैंने कहा अगर आप सचिवालय में हैं, क्योंकि हमारा ऑफिस बहुत दूर हो जाता है, मैं इधर से आते हुए आपके पास आ रही हूँ, आप बताएं। तो उनको मैंने वो जानकारी दी। उन्होंने कहा मैडम अगर ऐसा कुछ भी गलत होगा तो दो दिन में हम तुरंत इसका पता लगाएंगे। और तुरंत ही उसमें फिर माननीय मंत्री जी ने भी संज्ञान ले लिया था, तो उसमें जा, जांच भी आई, तो हम लोग तुरंत संज्ञान लेते हैं किसी भी मामले को, किसी के साथ कोई भी किसी तरह का कोई प्रताड़ित अगर किया जाता है तो आयोग कहीं पीछे नहीं रहता है।
हाँ। जी, जैसे कि मंत्री जी ने संज्ञान लिया, मंत्री जी का भी इस पे बयान आया था, लेकिन बाद में कुछ ये भी चीजें सामने आई थी कि ये जब बातें हैं ये लड़कियों ने गलत कहा है, ऐसा कुछ था क्या?
उसमें अब वो लास्ट में हो सकता है कि लड़की बाहर निकलने के लिए उस तरह की बात कर रही हो या कुछ इस तरह का आ, वो था, तो वो चीज़ें भी निकल के आएंगी।
हम्म।
तो अगर वास्तव में गलत होता है तो गलत का तो निश्चित ही सजा होती होती है, तो उसमें थोड़ा सा हो सकता है वो लड़की अंदर रह के, अब क्योंकि जब किसी चार दीवार के अंदर रहता है, हालांकि माहौल तो वहाँ का बड़ा अच्छा रहता है, बड़ा मैं खुद देख के आई थी, अच्छा वातावरण था, खुला था, था लेकिन उसमें से कोई एक आध हो जाती हैं जिनको कि थोड़ा अंदर रह, रहने में दिक्कत होती है, तो फिर वो अलग ढंग से करती हैं।
हम्म। जी जी जी। देहरादून के नारी निकेतन की या शिशु निकेतन की बात करें तो आप क्या कहेंगी, यहाँ कुछ आप निरीक्षण करती होंगी समय समय पे, हालात सही लगते हैं अब?
बिल्कुल, पहले से बहुत अच्छी हालात हैं। मैं तो समय समय पे जाती रहती हूँ और नारी निकेतन भी आ, तो पहले से बहुत बहुत अच्छी व्यवस्थाएं हैं।
जी।
जिस प्रकार से मैंने देखा कि उनके लिए फ्रूट्स की व्यवस्था, सीजनल जो भी फल हैं उनकी व्यवस्था, खाने का, मैं स्वयं खुद खा के आई वहाँ से, तो मैंने देखा कि वहाँ पे बहुत अच्छे से व्यवस्था हो रही है। मतलब यही हम चाहते हैं कि सरकार जो व्यवस्थाएं दे रही है वो धरातल तक पहुँचे। तो ये सरकार जो व्यवस्थाएं दे रही है वो धरातल तक पहुंच रही हैं, बहुत अच्छा लगता है। हमने जेलों का निरीक्षण किया तो जेलों में जाके महिलाओं से, मैं हल्द्वानी खुद महिलाओं से मिलके आई, वहाँ पे सतहत्तर महिलाएं थी, उनसे मिल के आई, उनकी बातें सुन के आई हूँ, उनको पूछ के आई हूँ कि आपके साथ कोई दिक्कत तो नहीं है, क्या है किसी तरह का, तो जो आप अंदर रह रही हैं, तो उन्होंने बताया नहीं हम सब लोग अच्छे से रह रहे हैं।
हम्म।
यहाँ सुद्धों वाला जेल में भी गई थी, सुद्धों वाला जेल में भी सबसे मिल के आई थी। तो ऐसा नहीं है, समय समय में हम जाते रहते हैं कि वास्तव में अगर कैदियों के लिए जो जो व्यवस्थाएं हैं वो वहाँ तक पहुँचनी चाहिए।
हम्म।
तो ये हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं, आयोग अपना काम कर रहा है और बड़े अच्छे ढंग से कर रहा है। और अभी हमारे जितने भी कारागार हैं, अभी जो छूटे हैं उनका भी हम तुरंत शीघ्र ही निरीक्षण करेंगे। और प्रत्येक हम चाहते हैं सर को सरकार की जो है केंद्र सरकार की हो चाहे प्रदेश सरकार की योजनाएँ हों धरातल तक पहुँचे। हमने कई जिलों में अधिकारियों की बैठकें ली संबंधित। पूरी तरह से महिलाओं की जो योजनाएँ हैं उन योजनाओं के बारे में एक एक योजना पे डिस्कस हुआ कि कितना कितने महिला इसमें लाभार्थी हुई हैं, कितनों को लाभ मिला है, कितना ये क्या नहीं, कितना लोगों को जान इसकी जानकारी है कि वास्तव में खाली ऐसा तो नहीं है कि ऊपर से योजना चल के आई और अधिकारी नीचे उसको आ, वैसे ही साइड लगा, लेकिन ऐसा नहीं है।
दबा गए।
तो पूरी तरह हर चीज़ के आंकड़े उनसे लेके और हमने कहा कहीं आप कागज़ों में ही मत दिखाएँ हमें कि ये हमने ये किया ये किया, ये धरातल तक है या नहीं है, या जो वहाँ की ग्राम सभा की बैठकें खुली बैठकें होती हैं वहाँ पे महिलाओं को ये जानकारी दी जाती है कि महिलाओं के लिए ये ये योजनाएँ, ये सारी चीज़ें हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं।
जी जी जी। तो क्या अल्मोड़ा और नैनीताल के अलावा कहीं और भी महिला थाने बनाए जाने पे आप लोगों का ज़ोर है?
महिला थाने का ये था था राष्ट्रीय महिला आयोग का था कि क्या हमें और महिला थानों की आवश्यकता है, लेकिन जब हमने देखा कि अल्मोड़ा और श्रीनगर के जो मैं खुद भी गई थी दोनों थानों में, देखा वहाँ पे केसेस इतने ज़्यादा नहीं आए थे, तो हमने उन्हीं को जो जो थाने हैं उन्हीं को अच्छे से महिला फ्रेंडली बना के कि वो महिला फ्रेंडली हो, उनके साथ अच्छा व्यवहार किया जाए, तो इस तरह उन्हीं थानों को डेवलप करके महिलाओं के, के एक यूनिट अलग से करके उसे ही आगे डेवलप किया जाए, क्योंकि उन थानों में बहुत ज़्यादा शिकायतें दर्ज नहीं थी। तो मुझे लगता है कि महिलाएं भी वैसे ही थाने में जाना चाहती है। खुद मैं थानों का निरीक्षण कर रही हूँ, कई थानों का निरीक्षण मैं खुद करती हूँ।
बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे भी एक बाल थाना बनाया गया था, लेकिन जो कि आज की डेट में धूल फाक रहा है, वहाँ कुछ नहीं होता है, बिल्कुल ऐसे बंद पड़ा है। चलिए खैर, आप क्योंकि काउंसलिंग करती रहती हैं महिलाओं की, अब ये कितना परिवर्तन आया समय के हिसाब से, किस किस तरह के केसेस आजकल के टाइम में आ रहे हैं?
ऐसा है, केसेस तो बहुत सारे तरह के हैं।
जी।
सबसे पहले तो सबसे ज़्यादा जो कि नशे में जो पत्नी को प्रताड़ित करते हैं कि नशा करके आ गए, बच्चों को पीटा, पत्नी को पीटा, इस तरह के केसेस भी बहुत हमारे पास आ रहे हैं। दूसरे के हमारे पास सास द्वारा या मतलब परिवार के द्वारा प्रताड़ित किया जाता है महिला को, इस तरह के केसेस आते हैं। और दूसरा भी एक सारा नया एक पैटर्न चला है लिव इन रिलेशनशिप का है, तो जैसे पहले एक पत्नी है फिर दूसरे से संबंध, ये, ये वाले केसेस भी बड़े चिंता के विषय हैं, ये वाले केसेस भी बढ़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी बहुत सारे केसेस इस तरह के हमारे पास आते रहते हैं। तो हम अपने ढंग से सॉर्ट आउट भी करते हैं, हम घर बचाने की कोशिश करते हैं कि घर बचे, तो निश्चित है।
जी मैम, एक बार प्री काउंसलिंग का, प्री मैरिज काउंसलिंग का कॉन्सेप्ट भी महिला आयोग लेके आया था कि पहले ही उन्हें समझा दिया जाएगा ताकि बाद में झगड़े ना हो। क्या अभी भी ऐसे चल रहा है?
हाँ, हमारा ये है कि शादी से पूर्व कि अगर दोनों परिवारों को मिला के उनकी काउंसलिंग की जाए कि पहले ही शादी दोनों के विचारों की, कि वास्तव में दोनों में क्या समानता, क्योंकि दोनों परिवार समान नहीं होते, असमानता तो होती है, एक दूसरे को एडजस्ट करना होता है। तो क्या एक बार नहीं कई बार एक बार परिवार एक दूसरे से मिले, एक दूसरे को समझे, और तो मुझे लगता है कि फिर उसमें संभावनाएं कम हो जाती हैं घर टूटने की। हम यही चाहते हैं घर ना टूटे। हम कोशिश करते हैं, मौका देते हैं, एक नहीं दो दो तीन तीन बार मौका देते हैं, और कई बार ये बहुत अच्छा भी लगता है जब हमने कई सारे केसेस हम आ, में हमें सफलता मिलती है तो हमें खुशी भी होती है। कईयों को जिनको वास्तव में जो बहुत गरीब होती हैं तो हम चाहते हैं कि उन्हें हम आ, फ्री फ्री का अधिवक्ता हम दिला देते हैं कि भाई जाओ फ्री का हम आप ये कोई आपको अधिवक्ता दिला देते हैं। तो आयोग अपनी तरह से पूरी तरह से महिलाओं के साथ खड़ा रहता है।
अक्सर आयोग और थानों के बीच रार भी देखने को आई है कि वो बोलते हैं कि थाने हमें सपोर्ट नहीं करते हैं, हम कोई भी मामला भेजते हैं तो वो वहां सुनते ही नहीं है। आपके कार्यकाल में भी ऐसा कुछ है?
ऐसा है, मैं तो जहाँ तक दूरस्थ क्षेत्र की जो महिलाएं होती हैं मैं उन्हें कहती हूँ यहाँ तक तो देहरादून तक आप नहीं आ सकती, क्योंकि वो पहले ही तो उनके पास पैसा नहीं होता है, वो घर से बेचारी प्रताड़ित होकर निकली होती हैं।
जी।
तो उनको उनसे मेरा कहना होता है आप जहाँ भी जो संबंधित थाना है आप वहीं जाएं। मैं यहाँ से कॉल करती हूँ, मैं कहती हूँ आप इसकी अगर एफआईआर है तो दर्ज कर दिए, जो भी ये कंप्लेंट दे दर्ज कीजिए। आपको लगता है सही और गलत का जांच करनी उसमें आप जांच कीजिए, लेकिन महिला को आप भटकाएं नहीं। महिला बार बार नहीं आ पाती है और महिला वैसे ही पुलिस की वर्दी को देखकर थोड़ा डरती है, झिझकती है, क्योंकि आम पहाड़ की महिलाएं पुलिस तक पहुंचने में बड़ा बड़े साहस करके जाती है। तो हम बार बार इसीलिए तो हमने महिला थाना, महिला हेल्पलाइन और सारी महिलाओं को लेके हमने एक कार्यशाला की थी। खुद मैं अभी नरेंद्र नगर में जो ट्रेनिंग सेंटर है उसमें खुद गई थी, तो वहाँ पे हमारी महिला अधिकारियाँ थी, महिला पुलिस वैसे अधिकारी भी थे, उनके साथ बहुत सारी हमारी बातें हुई, बहुत सारी चर्चाएं हुई, उनकी भी मैंने सुनी। उन्होंने आयोग के बारे में पूछा, हमने बताया कि हम आपको कॉल करते हैं, आप महिला के साथ कैसा व्यवहार करें, क्या ये तो ये सारी चीज़ों में एक अच्छी चर्चा निकल के आई थी। तो आयोग प्रयास कर रहा है।
मैम आपके दो साल जो है बहुत ही अच्छे रहे, आप बहुत ही एक्टिव रहे। अब आगे की आयोग की क्या कुछ कार्य योजनाएं हैं?
निश्चित ही हम चाहते हैं आयोग खूब आगे बढ़े, हर क्षेत्र में काम करे। जो महिलाएं वास्तव में रोजगार जो कि घर से उनके पति उन्हें छोड़ देते हैं, उनके पास बच्चे भी होते हैं, वो अपने पैरों में कैसे खड़ी हों, उनके लिए भी हम कोशिश कर रहे हैं कि जितनी फैक्ट्रीज़ हैं वो हैं उनके साथ एक बार एक मीटिंग करके कि भाई जिस क्षेत्र में जो महिलाएं हैं उनको उनको उसको प्राथमिकता से उसको वहाँ काम मिले।
हम्म।
तो इसकी भी हम कोशिश कर रहे हैं, थर्ड जेंडर की भी हम बात कर रहे हैं कि थर्ड जेंडर की भी जो जो महिलाएँ education ले रही हैं, शिक्षा ले रही हैं, वो अपना व्यापार कैसे शुरू करें, इसमें भी हम कोशिश कर रहे हैं। आयोग हर क्षेत्र में काम कर रहा है, हर क्षेत्र की महिलाओं को लेके काम कर रहा है।
मैम एक आईसीसी कमेटी की बात आती है, अगर हम सेलाकुई की ही बात करें, औद्योगिक क्षेत्र है इतना बड़ा, लेकिन वहाँ पे अधिकतर औद्योगिक इकाइयों ने अपने यहाँ जो है आईसीसी कमेटी बना ही नहीं रखी है।
हम बार बार जिलाधिकारियों के माध्यम से हम लोग बार बार पत्र भेजते हैं कि आप बताएँ, सबको ये ये जानकारी दे दें कि यहाँ आईसीसी कमेटी बननी चाहिए अनिवार्य रूप से।
जी।
हमारे पास विभागों के मामले आते हैं, सबसे पहले हम उनकी आईसीसी कमेटी मांगते हैं कि आपने अपने यहाँ इस मामले में क्या किया है।
जी।
तो कई बार तो कुछ आनन फानन में फिर बनाते हैं, कई लोगों की बनी होती है, कई लोगों को जानकारी नहीं होती है कि एक उसमें बाहर से भी लेंगे क्योंकि सब अंदर के होंगे तो उसमें वो उसमें निष्पक्षता से जांच नहीं हो पाती है। इसलिए हम लोग बाहर कोई चाहे कोई अधिवक्ता हो, चाहे कोई एनजीओ हो, चाहे कोई सामाजिक क्षेत्र में हो, वो उसको साथ लेके आप ये कमेटी तैयार करें।
हम्म।
बार बार हमारा यही कहना है कि ये कमेटी अनिवार्य रूप से बननी, पहले वहाँ आप अपना निस्तारण करें, वहाँ नहीं होते फिर आप महिला आयोग आए।
वरना उनके खिलाफ कोई एक्शन, क्योंकि चालान और वो सब कर सकते हैं।
बिल्कुल, हम जिलाधिकारी का माध्यम से हम कहते हैं कि इन्हें आर्थिक रूप से दंड आपको देना चाहिए और बिल्कुल होना चाहिए।
हम्म।
तो हम लोग पत्र बना के कि अगर ये नहीं, इनकी ये नहीं तो आर्थिक रूप से उन्हें दंडित किया जाए।
बिल्कुल, तो आप लोग भी समझ लीजिए, अपने कमेटी का गठन करिए, महिलाओं की शिकायतें, समस्या पहले अपने समाधान करने की कोशिश कीजिए। जैसा कि मैम ने कहा, एनजीओ या कोई भी अवेयर महिला को एक्सटर्नल मेंबर बना के साथ में लेके। बाकी दो साल में आपका कार्यकाल बहुत अच्छा रहा मैम, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आगे भी आयोग ऐसी काम करे, ऐसी तरक्की करे और हम सब लोगों को साथ लेके चले। धन्यवाद।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।